हलो मेरे दोस्तों कैसे आप लोग मेरी उम्मीद और मेरा विश्वास आपके साथ है सब कुछ अच्छा और बैतर होगा आज एक बहुत अच्छी न्यूज है अभी पांस मिनट पहले ही मुझे रेसीव हुई है इसलिए मैं आपको बताना चाहरा हूँ इससे अच्छी खुश सब कुछ है तो 29 नवंबर के बाद से रात में मैं न्यूज बता दूँगा अभी बस इतनी ही गुड न्यूज है कि 29 नवंबर के बाद इंडिया से जो ट्रेवल करेंगे सिंगापूर ने उनको क्वारंटीन फ्री ट्रेवल अंडर वी टी एल जिसे बोलते हैं ने एलाव कर दिया है अंडर वी टी एल के अंदर डेट है 29 नवंबर क्योंकि मैंने देखा था कि सिंगापूर में जो इंडियंस आ रहे हैं स्टूडेंट्स हैं वीजा होल्डर्स हैं उनकों काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है एस एचन में रूम आरेंजमेंट में और सबसे अच्छी बात है यार कि इंडिया के लिए जो क्वारंटीन फ्री ट्रावर 29 नवंबर के आज है भाई 15 नवंबर तो 14 दिन बाद यानि 15 दिन बाद आप आगले दो हफते के बाद जो भी बंदा ट्रेवल करेगा वो क्वारंटीन फ्री ट्रेवल होगा वी टी से होगा इससे इतनी मुश्किलों का सामना क्योंकि अभी कोई स्टूडेंट जब नया आता है उसको यहीं नहीं पता कि अरेंज रूम कहा करना है कौन सी वेबसाइट से करना है क्योंकि वह फिजिकली प्रेजेंट नहीं है तो सिंगापुर ने और इंडिया का जो वैक्सि में डाल दूँगा भाई तो इससे अच्छी खुश कवरी नहीं है तो भाई सारी वीडियो को शेयर कर दो और इसी तरह से प्यार बनाई रखो बताने का मतलब यह था कि बाई सिंगापुर ने इंडिया वालों के लिए 29 नवंबर के बाद क्वारेंटीन फ्री ट्रवल कर ौति म Japanese गुआउश और इत्रह से बाद गरव थोल बनाई को कि अठीवा कुछ ज्यादा करने की जूर्स यह अपनी ऐर टिकित लेनी है आई एप्योगा आपके पास है आईसी एप्रूवल लेना है अपने वेशीनेशन का रिकॉर्ड आपको इधर आजाना है और उसके बा झाल झाल